हे हेलो एवरीवन, मैं राहुल। चलिए आज हम लोग शुरुआत करेंगे भाई बाजार की कुछ ऐसी बारीक चीज़ों से, जहां पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मार्केट के अंदर trading स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, क्या-क्या आपके पास में जो फैसिलिटीज़ होना चाहिए, जो सबसे पहले एक ट्रेडर के पास में होती है। एक अच्छा ट्रेडर जो है हमेशा कुछ ना कुछ गलतियां करता है। मैं वो गलतियां भी आप लोगों को बताऊंगा कि वो गलतियां आप लोगों को जो रिपीट नहीं करना है, और कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिससे आप लोगों के ट्रेड्स जो होंगे वो बहुत अच्छे तरीके से मॉनिटर हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले नंबर पे जो आप लोगों को जो चीज़ें करना है वो है आपका न्यूज़, ठीक है, और र्यूमर्स के लिए आप लोगों को चैनल्स को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। बहुत सारे जो चैनल्स होते हैं या फिर आप लोगों को लाइक न्यूज़ेस वगैरह मिल जाता है, जैसे कि मैं बात करूंगा मनी कंट्रोल हो गया, मिंट हो गया, ये ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहां पर आप लोगों को न्यूज़ मिल जाएगा, ठीक है। एक तो मनी कंट्रोल हो गया, ठीक है, मनी कंट्रोल, या एक लाइव मिंट करके एक वेबसाइट है, ठीक है, आपका ब्लूमबर्ग करके भी एक वेबसाइट है, ठीक है, आपके पास में इन्वेस्टिंग डॉट कॉम करके भी है, ठीक है, और बिजनेस टुडे करके भी आप लोग जो है बिजनेस टुडे, ठीक है, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो हैं ये न्यूज़ और र्यूमर्स आप लोगों को बता देती है, ठीक है। अब कौन सी चीज़ पर आपको विश्वास करना है, क्योंकि बाजार का एक कहावत है, buy the news sell the rumours, यानी जब भी हम लोग stock market में काम करते हैं तो ज़्यादातर र्यूमर्स होती है, न्यूज़ यानी फैक्ट है, और फैक्ट जब तक आ नहीं जाता तब तक उस पर बिलीव नहीं किया जा सकता है। तो stock market के अंदर identify the news and identify the rumours, जब तक र्यूमर्स मिल जाएंगे तब तक हो सकता है वो ट्रेड का मोमेंटम हो जाए, क्योंकि stock market में अधिकतर ट्रेडर जो ट्रेडर होते हैं वो क्या सोचते हैं भाई, ट्रेडरों का मेन थिंकिंग होता है प्रॉफिट या फिर लॉस, ठीक है। अब चाहे वो इंट्राडे पर हो या चाहे वो स्विंग trading हो या फिर वो डिलीवरी हो, ठीक है भाई, कुल मिला जुला के अगर वो ट्रेडर है तो ट्रेडर को कोई लेना देना नहीं है। ट्रेडर चाहता है हमेशा कि मैं अपने स्टॉक्स को शॉर्ट टर्म या फिर थोड़ा सा मॉडरेट टर्म या फिर लॉन्ग टर्म पर प्रॉफिट बुक करूं मैं। तो उस प्रॉफिट बुक करने के लिए वो सबसे पहले फोकस करता है न्यूज़ेस पर, ठीक है। आप अगर ट्रेडर हैं तो आप न्यूज़ और र्यूमर्स को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। और न्यूज़ और र्यूमर्स के लिए सबसे अच्छा और सबसे सटीक तरीका मैं बताता हूँ आप लोगों को। आप लोगों ने Twitter देखा होगा, भले एलन मस्क के साथ में उसके विवाद चल रहे हैं, लेकिन हमें तो Twitter का फ़ायदा उठाना है भाई, फ्री ऑफ कॉस्ट जब तक चल रहा है तब तक तो हम लोग फायदा उठा सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल Twitter पर जाकर आपको जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आप लोग समझते हैं ना, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हो गया, ठीक है, आपका मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस हो गया, आपका मिनिस्ट्री ऑफ कोल हो गया, तो जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं या फिर पीएमओ को, ठीक है, आप लोग फॉलो कर सकते हैं। साथ में आपका एक न्यूज़ एजेंसी है एएनआई, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। और Twitter पर जाकर जितने भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स के जो कैबिनेट मिनिस्टर्स के ऑफिशियल्स को फॉलो कर लीजिए। क्योंकि क्या होता है, जब भी जैसे हमारे जो माननीय नितिन गडकरी जी हैं वो जब आते हैं तो वो रोड से रिलेटेड, गाड़ियों से रिलेटेड चीज़ों के बारे में बताते हैं। जैसे एक वाक्य मैं आप लोगों को सुनाता हूँ, जब एक कॉन्फ्रेंस में नितिन गडकरी जी ने जो बोला था कि हम लोग इंडिया के अंदर अब लोग इथेनॉल खुद ही प्रोड्यूस करेंगे। अब भाई ये इथेनॉल जो चीज़ है, इथेनॉल निकलता है गन्ने से, और गन्ना भाई बट ऑब्वियस सी बात है खेतों में उगता है और किसान इस चीज़ की खेती करता है। तो किसान भाई गन्ना उगाने के साथ में यानी शुगर और आपका जो है भाई गुड़ अगर बना रहा है वो, तो उससे वो इथेनॉल भी बन सकता है, और इथेनॉल लगता है पेट्रोल के अंदर। तो पेट्रोल के अंदर इथेनॉल को मिलाया जाता है जो कि एक फ्लेमेबल फ्यूल है। तो कुल मिला जुला के ये जब न्यूज़ आया था, तो जैसे ही न्यूज़ आया था तो सारे शुगर स्टॉक्स जो थे, रेणुका शुगर, बलरामपुर चीनी और डालमिया भारत जैसे बहुत सारे जो स्टॉक्स थे वो एकदम से सडनली भागना चालू हो गए थे। यानी किसका इंपैक्ट आया बाजार के अंदर, न्यूज़ का इंपैक्ट आया। और ये न्यूज़ र्यूमर नहीं थी, जब तक र्यूमर होती तब तक स्टॉक बढ़ता है, जैसे ही र्यूमर खत्म हो जाता लगता है र्यूमर है, स्टॉक वापस नीचे आ जाता है। लेकिन ये स्टॉक्स कंटिन्यूसली बढ़ते रहे क्योंकि इंडिया के अंदर इथेनॉल का जो कंजम्पशन है वो बढ़ रहा है, प्रोडक्शन भी बढ़ रहा है। और नितिन गडकरी ने ये कहा है कि हम लोग इंडिया से इथेनॉल के एक्सपोर्ट को रोक देंगे। क्यों रोक देंगे? क्योंकि इंडिया के अंदर ही इतना डिमांड है, अगर हम यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो हमारे इंडिया के अंदर जो फ्यूल का जो कॉस्टिंग लगता है वो भी महंगा रहेगा, क्योंकि सारी चीज़ें तो हम बाहर भेज देते हैं, इंडिया के अंदर यूटिलाइजेशन होगा नहीं, हमें सस्ता तेल मिलेगा नहीं, और सस्ता तेल अगर नहीं मिलेगा तो हमारी इन्फ्लेशन जो है वहीं की वहीं रह जाएगी। तो एक ये छोटा सा वाकया था जो कि न्यूज़ से रिलेटेड था। तो जब जब भी आप लोग न्यूज़ पढ़ते हैं तो न्यूज़ को कोरिलेट करना सीख जाइए। Correlate economy wise, correlate political wise, geographical wise, social wise, technological wise, यानी सब चीज़ों को हम लोगों को कोरिलेट करना है, ठीक है। और इस कोरिलेशन से आप लोगों को मिलेंगे स्टॉक्स, और उन स्टॉक्स के अंदर चाहे आप इंट्राडे ट्रेड करें, स्विंग ट्रेड करें या डिलीवरी ट्रेड करें, ये आप लोगों के ऊपर रहेगा। तो मैंने आप लोगों को एक छोटा सा तरीका बताया जो I think so हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि बाजार की एक कहावत है, follow the trend because trend is your friend. तो ट्रेंड को फ्रेंड बना लीजिए और stock market के अंदर प्रॉफिट निकाल लीजिए, ठीक है। तो सारी चीज़ें आप लोगों के हाथ में है, मेहनत करना नहीं करना ये आप लोगों के हाथ में है। मैंने आपको सीधा सिंपल एक तरीका बता दिया कि न्यूज़ फॉलो करें, र्यूमर्स को थोड़ा सा इग्नोर करें, क्योंकि र्यूमर्स शॉर्ट टर्म होती है और न्यूज़ थोड़ी सी लॉन्ग टर्म होती है, ठीक है। बहुत सारी एजेंसीज है जो आपको न्यूज़ प्रोवाइड करा देगी, Money Control, Live Mint, Bloomberg, Investing dot com, Business Today, ऐसी कई तरीके की गवर्नमेंट ऑफिशियल वेबसाइट्स भी है। आरबीआई खुद कई तरीके के स्टैटिस्टिकल्स जो डाटाज होते हैं वो डिलीवर करता है। आरबीआई की बहुत सारी एजेंसीज हैं जिस पर आप लोगों को स्टैटिस्टिक्स जो है वो मिल जाएंगे और फैक्ट कभी भी झूठ नहीं बोलते हैं, ठीक है। भले ही स्लो होगा लेकिन फैक्ट्स कभी भी झूठ नहीं बोलेंगे। तो that is a simple way to identify news and rumours, ठीक है। अब जो चीज़ें आप लोगों को करना है वो आप लोगों को मैं बता देता हूँ। सिंपल, आप लोगों को पॉलिटिकल, ठीक है, आप लोगों को सोशल, ठीक है, आप लोगों को इकोनॉमिकल, ठीक है, आप लोगों को ज्योग्राफिकल और टेक्नोलॉजिकल, इन सभी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। जैसे एक सिंपल एग्जांपल लेता हूं मैं, अभी रशिया और यूक्रेन के बीच में जियोपॉलिटिकल्स या वॉर जैसा सिचुएशन चल रहा है, ना वहाँ की टेक्नोलॉजी अच्छी, ना वहाँ का पॉलिटिकल एनवायरनमेंट अच्छा, ना वहाँ पर जियो ज्योग्राफिकल चीज़ें अच्छी चल रही, सब जगह से टेंशन चल रहा है। तो आप लोग खुद देख रहे हैं कि इसका असर पूरे विश्व पर पड़ रहा है, यानी चाहे हम हो या अमेरिका हो या चाइना हो, सब पर एक जो कि डिमांड एंड सप्लाई का जो मेजर कॉन्सेप्ट होता है, क्योंकि इन सब चीज़ों से हम लोग किसी भी प्रोडक्ट के अंदर demand and supply find out कर सकते हैं, ठीक है। और बाजार कैसा चलता है? बाजार ओवरऑल चलता है डिमांड एंड सप्लाई पे। अगर बायर होगा बाजार में तो वो बायर ही बायर नहीं होगा हमेशा, बायर एक समय पर सेलर भी बनता है। अगर कोई चीज़ सेल कर रहा है तो वो एक बार बाय भी करेगा, यानी buyer become seller and seller become buyer once in its trading cycle. तो डिमांड एंड सप्लाई को समझना हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो डिमांड सप्लाई को समझने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल पॉलिटिकल जानना पड़ेगा आपको। अब मैं अगर इंडिया की बात करूं तो मोदी जी के जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटीज़ हैं वो बहुत अच्छी है, यानी हमारे इंडिया का जो मार्केट है वो स्टेबलाइज्ड है। अगर हम लोग अमेरिका की बात करेंगे तो वहाँ पर भी मार्केट स्टेबलाइज्ड है। अगर मैं रशिया और यूक्रेन की बात करूंगा तो भाई वहाँ पे भी मार्केट होंगे, stock market, वहाँ के stock market कैसे हैं? अनसर्टन है। क्यों? वॉर चल रहा है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटीज है, ठीक है। सोशली अगर हम लोग देख रहे हैं तो सोशली भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होती रहती है, जैसे अभी कोविड आया था और ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो सोशली हमें देखना पड़ती है, क्लियर है। इकोनॉमिक वाइज अगर जियो पॉलिटिकल टेंशन्स होंगे तो इकोनॉमिक वाइज भी ये बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी तो इकोनॉमिकल भी इंस्टेबिलिटी होगी, ठीक है। एक आ जाता है जियो पॉलिटिकल, ठीक है, अपने जियोग्राफिकल, भाई जैसे रशिया और यूक्रेन की बात चल रही है, उधर चाइना और ताइवान आपस में लड़ रहे हैं, तो आपस में जियोपॉलिटिकल टेंशन्स हैं इनके बीच में, तो दोनों के बीच में कहीं ना कहीं जो है डिमांड और सप्लाई या फिर इंपोर्टिंग और एक्सपोर्टिंग को लेके बहुत सारी दिक्कतें आ रही होगी, ठीक है। और साथ में एक आखिरी में आ जाता है टेक्नोलॉजिकली, अरे जब जियोपॉलिटिकल टेंशन होगा तो टेक्नोलॉजी क्या चेंज होगी, एक दूसरे से शेयर करेंगे हम लोग। क्या चाइना टेक्नोलॉजी देगा ताइवान को या रशिया देगा यूक्रेन को? नहीं देगा ना। तो इससे किसी ना किसी चीज़ को तो लॉस हो रहा है। अगर ये चीज़ आगे बढ़ती है तो stock market पर भी इसका असर जो है बहुत बुरा पड़ता है। तो हमें किसी भी चीज़ के अंदर डिमांड एंड सप्लाई या स्टेबिलिटी और अनस्टेबिलिटी देखने के लिए we have to identify the political issues, social issues, economical issues, geographical issues and last में टेक्नोलॉजिकल issues को देखना बहुत ज़रूरी है। और ये हर चीज़ एक अच्छा रिसर्च एनालिस्ट हमेशा ट्रेड लेने से पहले करता है। अगर इंट्राडे कर रहा है तो इंट्राडे में उसे चाहिए न्यूज़ और र्यूमर्स, अगर वो स्विंग ट्रेड कर रहा है तो स्विंग ट्रेड में उसे चाहिए न्यूज़, र्यूमर कुछ देर के लिए होती है, और अगर वो लॉन्ग टर्म ट्रेड कर रहा है तो लॉन्ग टर्म ट्रेड करने के लिए हमें इन सारे फैक्टर्स को देखना ज़रूरी है, ठीक है। और साथ ही साथ आप लोगों के लिए इन फैक्टर्स के अलावा एक फैक्टर्स और देख सकते हैं आप लोग, स्वॉट एनालिसिस, ठीक है। ये सिंपल सा तरीका हो गया। स्वॉट एनालिसिस का मतलब हो गया strength, weakness, opportunity and threat. भाई स्ट्रेंथ कितनी है किसी भी स्टॉक्स में या किसी भी कंपनी के अंदर, क्या पावर है उसके पास में, ऐसा क्या करती है जिसके कारण उसका जो स्टॉक है दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। वीकनेस क्या है, डर किससे है उसको, या उस स्टॉक को गवर्नमेंट से डर है या किसी के कारण उसके अंदर जो है स्टॉक्स में नरमी आ सकती है, कॉम्पिटिटर्स ज़्यादा हैं। अपॉर्चुनिटी, क्या क्या क्राइटेरियाज हैं मार्केट के अंदर, यानी कहाँ कहाँ पर वो बिजनेस अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकता है, और थ्रेट, डर, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, मैंने ऑलरेडी स्वॉट एनालिसिस पर, पर ऐसे एक दो वीडियोस बना चुका हूं मैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाकर मेरे वीडियोस आप देख सकते हैं, स्वॉट एनालिसिस के वीडियोस, जहां पर मैंने इन डेप्थ किसी भी स्टॉक्स की मैंने वहां पर बहुत अच्छे से मैंने स्वॉट एनालिसिस किया है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर देना, ठीक है। तो ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है स्वॉट एनालिसिस। तो आप डिलीवरी लेने से पहले, यानी जब लॉन्ग टर्म आप काम करते हैं तो लॉन्ग टर्म काम करने के लिए आप लोगों को स्वॉट एनालिसिस करना जरूरी है। स्वॉट एनालिसिस के साथ में और क्या-क्या चीज़ है, स्वॉट एनालिसिस के साथ में न्यूज़ एंड स्वॉट एनालिसिस के साथ में आपको र्यूमर्स, और इसके साथ में पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, ज्योग्राफिकल, टेक्नोलॉजिकल और सोशल, ठीक है। इन सभी चीज़ों का कॉम्बिनेशन करके आप लोग चाहे इंट्राडे ट्रेड करें, स्विंग ट्रेड करें या फिर आप डिलीवरी ट्रेड ले लीजिए, आपके ट्रेड्स 90% तक सक्सेस में जाएंगे अगर आप ये सारी चीज़ें एक साथ कर लेते हैं तो, ठीक है। और अधिकतर लोगों को मैंने देखा है वो जब ट्रेड करते हैं तो डायरेक्टली निफ्टी बैंक निफ्टी को ट्रेड करते हैं और विदाउट लुकिंग बाजार के अंदर क्या चल रहा है, रिलेटिविटी नहीं है, रिलेट नहीं कर पा रहे हैं, वॉल्यूम है भाई वॉल्यूम नहीं देख पा रहे हैं। सब बोलते हैं कि भैया वॉल्यूम जो है वो काम का नहीं है। Volume is major important element, क्योंकि वॉल्यूम ही डिमांड एंड सप्लाई को लाता है। और कुछ लोग तो टूल इंडिकेटर देखकर ट्रेड ले लेते हैं, तो टूल इंडिकेटर देख के अगर ट्रेड लेना होता तो आई थिंक तो दुनिया में 140 करोड़ लोग हैं, सारे टूल इंडिकेटर देखकर ट्रेड ले लिया करते हैं, और अगर सही बताते हैं सभी तो आई थिंक तो हम सभी आज करोड़पति होते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता है, साइकोलॉजिकल भी कुछ चीज़ें होती हैं। एक अच्छा ट्रेडर साइकोलॉजिकल चीज़ों को सोचता है, ठीक है, और जितने भी टूल इंडिकेटर है वो पास डाटा एनालिसिस करते हैं। तो आप लोग भी पास डाटा एनालिसिस तो कर ही रहे हैं, साथ में जो साइकोलॉजिकल लेवल्स हैं उनको आप डिराइव करने की कोशिश करें, आप केस स्टडी करें कि अगर ऐसा हो जाए तो, लाइक माइंड में लेके चले कि अगर रशिया यूक्रेन की लड़ाई हो जाए तो क्या होगा, क्या कॉन्सिक्वेंसेस बनेंगे, किस हद तक बाजार गिर सकते हैं, भाई डॉलर की सिचुएशन क्या होगी, यूरो की सिचुएशन क्या होगी, पाउंड की क्या होगी, आईएनआर का क्या होगा। तो सारी सिचुएशंस को देखने के लिए आप लोगों को केस स्टडीज करना होगी। और केस स्टडीज आप लोग पुराने जो हो चुका है, लाइक आप ग्रेट रिसेशन या डिप्रेशन वाली बात कर लीजिए, 2008 की बात कर लीजिए, 1992 की बात कर लीजिए, तो ऐसे बहुत सारे केस स्टडीज आप उठाकर देखा करें और पढ़िए, उनमें से कुछ फैक्टर्स फाइंड आउट कीजिए कि बाजार के गिरने का कारण क्या रहा और कब हमें ये एस्टिमेशन आ गया था कि बाजार गिर सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को देखने से पहले आप लोगों को अपने टॉपिक या अपने स्टॉक्स के साथ में थोड़ा सा फैमिलियर होना पड़ेगा। बाजार के लिए न्यूज़ेस पढ़ना पड़ेगी, कई मैगजीन्स आती है, दलाल स्ट्रीट करके आती है, आपका the Wall Street of journal आती है, ऐसी कई सारी मैगजीन्स आप लोगों को मिल जाएगी, कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिल जाएगी आपको, कुछ पेड वर्जन्स भी आपको मिल जाएंगे। तो आपको जितना न्यूज़ चाहिए आप हर जगह से न्यूज़ गैदर कीजिए and then decide your trade, ठीक है। सो आई थिंक आप लोगों को ये बहुत सारी चीज़ें जो है इजीली समझ में आई होगी। हम लोग अधिकतर कुछ ना कुछ चीज़ें मिस कर जाते हैं, और इसके बाद में भी अगर आप लोगों को कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम है, ट्रेड लेने में कॉन्फिडेंस में कमी आ रही है, तो आप लोगों को सिंपल एक सोल्यूशन देता हूँ, जहाँ पर आप लोग ट्रेड कैसे लीजिए। आप अगर ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है, आपको trading स्टार्ट करना है, आपने आपका ट्रेड स्टार्ट कर लिया, भाई डीमेट अकाउंट आप ओपन कर लीजिए, ठीक है। डीमेट अकाउंट ओपन करने के बाद में कितने रुपए ऐड करना है आपको, अरे पाँच सौ रुपये ऐड कर दीजिए यार, पाँच सौ रुपये, सौ रुपये, जितना आपको लगता है इतना तो आप एटलीस्ट कम से कम ऐड कर ही सकते हैं, ठीक है। पाँच सौ रुपये ऐड कर दीजिए। अब आप यहाँ पर डेली शेयर खरीदिए जो पाँच सौ रुपये के बजट का हो, ठीक है। एक ही शेयर खरीदना है, हमें प्रॉफिट लॉस नहीं देखना है। हम लोग चाहते हैं कि एक क्वांटिटी हम लोग ट्रेड करें, ठीक है। पाँच सौ रुपये का एक शेयर खरीदा मैंने, दिन भर में एक शेयर कितने रुपए का मोमेंटम करता होगा ऊपर नीचे, खुद सोचिए।
भाई एक शेयर एक से तीन परसेंट का मोमेंटम करता होगा, यानी पाँच रुपए, पाँच सौ रुपए का एक से तीन परसेंट का मोमेंटम कितना हो गया, आप खुद अंदाजा लगाइए भाई एक परसेंट कितना हो गया उसका, पाँच रुपए, तीन परसेंट कितना हो गया, पंद्रह रुपए, यानी या तो ये पंद्रह रुपए ऊपर या तो पंद्रह रुपए नीचे जाएगा, ठीक है। यानी मैक्सिमम इसका एक दिन का रेंज हम लोग कितना ले लेते हैं, 485 से 515, ठीक है। अगर आपने एक शेयर किया है बाय या फिर सेल, व्हाटएवर जो भी ट्रेंड देखा, चार्ट देखा, या फिर टेक्निकल एनालिसिस किया या फिर न्यूज़ देखा, रूमर्स देखा, तो चार सौ पचासी रुपये से पाँच सौ पंद्रह रुपये का एक रेंज है, ठीक है। मैंने बाय कर लिया या सेल कर लिया, मेरे को प्रॉफिट नहीं हुआ, मेरे को लॉस हुआ, तो लॉस कितना होगा एक क्वांटिटी पर, पंद्रह रुपये से ज़्यादा का लॉस होगा क्या? नहीं। अगर मेरे को प्रॉफिट हुआ तो मेरे को प्रॉफिट कितना होगा, पंद्रह रुपये से ज़्यादा का मेरे को प्रॉफिट होगा क्या? नहीं, ठीक है। यानी मेरा प्रॉफिट भी लिमिटेड, मेरा लॉस भी लिमिटेड। ये प्रैक्टिस आप कीजिए पूरा पूरा एक महीना, ठीक है। जिस दिन आप लोगों को कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाए उस दिन आप ग्रेजुअली क्वांटिटीज बढ़ाइए। एक क्वांटिटी से पहले दस कीजिए, दस से पच्चीस, पचास, पचहत्तर, सौ, सौ पे आके रुक जाइए। सौ के ऊपर हमें क्वांटिटी कब तक नहीं बढ़ाना है, जब तक कि हमारा कॉन्फिडेंस लेवल और बढ़ नहीं जाता, हमारा जब तक कि 80 या 90 परसेंट का एक्यूरेसी नहीं आ जाता अपने आप में। अपने आप को लेवल्स दीजिए भाई, किसी और से टिप्स लेने के बजाय अपने आप को ही टिप्स दीजिए आप, ठीक है, कि नहीं मैंने ये ट्रेड सोचा था, मैं ये ट्रेड करूंगा, मैं ये ट्रेड करूंगा। क्वांटिटी आप लोग डिसाइड करेंगे क्योंकि रिस्क आपका, रिवॉर्ड आपका, ठीक है, सारी चीज़ें आपकी है। तो आप लोग अपने आप को गलत सजेशन तो नहीं देंगे। हम सबसे झूठ बोल सकते हैं, अपने आप से बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो ये वाला एक टेक्निक है जो मैं हमेशा मैं करता था अपने ट्रेड्स के लिए। मैं भी जब आ, सीखना स्टार्ट किया था तो मैंने भी एक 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 क्वांटिटी में शेयर्स को खरीदना स्टार्ट किया, जिससे मुझे कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ एंड धीरे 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 बहुत सारी चीज़ों को सीखा मैंने और लर्न किया, कई सारी बुक्स पढ़ी है। लेकिन इन दी एंड आके फिर समझ पड़ता है कि चलिए बुक्स में जो लिखा हुआ है उससे बाज़ार काफ़ी अलग चलता है। यानी हम लोग साइकोलॉजी को नहीं समझ सकते हम लोग बाज़ार में। यानी अगर मैं अपनी साइकोलॉजी समझ सकता हूँ, लेकिन पब्लिक जो मेरे सामने है वो किस साइकोलॉजी को, किस माइंडसेट को लेकर बैठी हुई है वो मैं नहीं समझ सकता हूँ। तो बेसिकली हमें यही चीज़ देखना है बाज़ार के अंदर। पहले हम लोग कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप करते हैं, क्योंकि देखिए बाज़ार में एक कहावत है, आते तो बहुत सारे लोग हैं लेकिन महीने भर के अंदर सारे लोग चले जाते हैं, क्योंकि उन्होंने अपना करियर की शुरुआत सीधे करी होती है ऑप्शन trading से। ऑप्शन trading एक इतना बढ़िया टूल है, लेकिन जिसका इस्तेमाल लोगों को गलत तरीके से करते आता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप शुरुआत सीधे तरीके से कीजिए, इक्विटी, इक्विटी के बाद में कॉन्फिडेंस लेवल जब आपका बढ़ जाए, देन फ्यूचर, फ्यूचर के बाद में अगर कॉन्फिडेंस लेवल अगर आपका बढ़ जाए देन ऑप्शंस, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों का इक्विटी के अंदर पेशेंस लेवल क्रिएट होगा, फ्यूचर के अंदर आप लोगों का प्रॉफिट टेकिंग या रिस्क मैनेजमेंट होगा, और ऑप्शंस के अंदर आप कम से कम पैसों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा का रिवॉर्ड बनाने की कोशिश करेंगे। तो ये इतनी सारी चीज़ें आप कर लीजिए और मुझे नहीं लगता इतनी सारी चीज़ें करने के बाद में आप लोगों के जो कॉन्फिडेंस लेवल है उसमें कमी आएगी। और मैं भी यही करता हूँ, मेरा भी डेली का रूटीन यही है। रात को बाज़ार देखकर सोता हूँ मैं, अमेरिका के, यूरोप के, और फिर सुबह सुबह अपने मार्केट से पहले मैं उनके मार्केट के फ्यूचर्स को देखता हूँ, जहाँ पर मुझे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिल जाता है कि हाँ यार बाज़ार मुझे लगता है थोड़ा सा साइडवे अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड रह सकता है। और साथ में ही न्यूज़ेस को फॉलो करता हूँ और सारी न्यूज़ेस देखता हूँ। अगर स्टॉक्स में मुझे ट्रेड लेना होता है तो मैं स्टॉक्स के अंदर सबसे पहले देखता हूँ कि भाई टेक्निकल ब्रेकआउट तो नहीं है, कुछ ऐसी न्यूज़ तो नहीं है, रेवेन्यू रिजल्ट्स तो नहीं है, या फिर कुछ डिविडेंड डिक्लेरेशन तो नहीं है, कुछ ऐसा Corporate Action तो नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर फिर मैं ट्रेड लेता हूँ। बहुत डिफिकल्ट होता है trading करना, it's not that easy task, हर आदमी नहीं कर पाता है, कुछ ना कुछ तो मिस आउट होगा आप लोगों से, लेकिन जब तक आप लोग अपनी मिस्टेक्स को रिपीट करना नहीं बंद करेंगे तब तक आप लोगों के ट्रेड सक्सेस में नहीं बैठेंगे। तो आज आई थिंक सो आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर आपको ऐसी मज़ेदार वीडियोस और ऐसे एंटरटेन और जो है नॉलेजेबल वीडियोस और चाहिए तो आप मुझे लिख सकते हैं। The trading institute आप लोगों के लिए हमेशा ऐसी हेल्प करता रहेगा और फाइनेंशियल लिटरेसी को स्प्रेड करता रहेगा। अगले वीडियो के साथ में हम लोग मिलेंगे और अगले वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे कि इक्विटी मार्केट क्या है और उसके बेनिफिट्स क्या हैं। और वीडियोस देखते रहिए, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Till then, bye bye.